अब लियुक्त वालकम टो मैं चैनल होग के आप सब खैरेत से होगे और चैनल भी देख रहे होगे जितनी बीडियू आने वाले विभस है आप सबसे हमब रेक्वेस्ट तर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें वेला अकम प्रेस करें ताक मेरे जीवर पर जाती है Hayes के Side पर जो जूरियों पर जाती है पुरी स्कीन सॉफट हो जाती है लटक जाती है नीचे को इस पूरी आपके स्केन को टाइट करेंगी जूरियों का और Inkn Ford वगरा का खात्मा करेंगा तो वीडियो को मस्ट एंड तक दिखिएगा और रेमेडिस को अपलाई कीजिएगा बनाईएगा जिस मेधद से मैं बनाऊँगी फिर मुझे बताईएगा ठीक है चलें फिर लेट्स को स्टार्ट करते हैं करते हैं इसके लिए आपको चाहिए होगा यह तर्मेरिक पाउडर ठीक है हल्ती उसको छली में स्ट्रेंड कीया चाना ए तो यह बिल्कु बारिक पाउडर निकलाएगा यह चीने है यह responds दो निया यह मैं आपको मसूर की जो लाल वली डाल होती है उसको आप ग्रैंट करकर रख लें यह चाहिए होगी और इसमें आपको फिट करी चाहिए होगी चलें आपके साथ शेयर करते ही पहले एक वाइट निकालेंगे बिसमिल्लार रख्मान निरहीं कि परकत कि यह जस्ट बस इतना ही एक वाइट चाहिए जितनी रुकैर्मेंट है वह मैंने ले लिए यह एक वाइट ले लिए अब इसमें कि लेमन के डॉप्स अब इसमें हम एड़ करेंगे तर्मेरिक पाउडर यह हम टू पिंच दो चुटकी यह तीन चार चुटकी बराबर टी स्पून का वन फॉर्थ आप इसमें या वन थर्ड आप यूज कर सकते हैं ठीक है तर्मेरिक पाउडर हो गया इसमें अब इसमें जाएगी चीनी यह आपकी स्कीन को यह भी टाइट करने में बहुत जादा हेल्पूल होती है चीनी आप वन यह वली टी स्पून एड करेंगे अब इसमें जो जाएगा यह चमच का फ्रांट से गिला है तो यह सारा वो खराब हो जागा है इसलिए मैं बैक से नकारा हूं यह दो चुटकी कि यह वर्ण टी स्पून टी स्पून से थोड़ा ज़याता वन एन अदर हफ टी स्पून यह आ इसमें करनें अब जो इसमें अगर मैं चेक करूंगी अगर ज्याता थिक होकी है ना मैटेरियल तो एकवाइट इसमें मैं थोड़ा सा और राट करूंगी और लेमन जूस चाहे अब यह है फटक्री पॉडरा चाहे आप बरियां करकर बड़ को ग्रेंट कर लूए चाहे पहं हो ऊहां इस ली साज़का बैल चाहे से तूनों ही तरीकों से ये एक चुटकी और ये दो चुटकी इसमें फटकरी एड़ हो गई ठीक है ये दो इंक्रीडेइंज हो गए अब इसको मैं करते हूं अब चैक करती हूं कि इसकी तिकनिस कितनी होता है ठिकने ज्यादा होगी तो फिर इसमें मैं जरा लेमन जूस और एक वाइट थोड़ा और एड़ कर लूँगी बहतरीन आपका ये जो है मास्क घर के उपर ही रेडी होगा खीक है और ये मास्क जो है ये आपने अपलाई कर कीजिएगा अपने फुल फेस के उपर इसकी ज्यादा ठिकनित नहीं हुई ठीक है सब इंक्रेडिएंस आप ही के सामने एड़ की है और आपही के सामने ये मीक्सिंग की है हर चीज की और इसकी ये आप देखने अगर अपने माटिरियल है अपने हैं आपने हैंड के उपर और और अरम के उपर भी लगाना हाँ तो इस quantity को आप डबल कर सकते हैं अपनी नेक के उपर भी लगा लें गर्दन तक नीचे यहां तक ठीक है फेस के उपर गर्दन के उपर अपलाई करें अपलाई करकर तो इस मैटेरियल को आपने जिस तरह से मास्क लगा करें पहले आपने अबसर्ब करने एक बर अपनी स्किन में इस सारे माटेरियल को आपने अपनी स्किन में एक पर इस तरह से मैं आपको करकर बता दें तो पहले अबसर्ब करने अच्छी तरह से इस तरह से स्किन के अंदर ठीक है स्किन के अंदर पहले आपने माटेरियल को अबसर्ब कर लेना है ठीक है पांच मंठ तक आपने इसको अबजर्ब करना है सही तरह से जर्ब करना है स्किन में होजे स्किन में जर्ब पांच मंठ तक सही तरह से आप अपनी स्किन में करें और स्किन का जो फेस का पार्ट होता है ना चिन वले पार्ट से आप उपा की तरफ किया करें ठीक है, उपर से नीचे की तरफ ना किया करें, नेक की तरफ ना किया करें, बलके चीन वले साइट से नीचे से आप इस तरह से उपर की तरफ स्कीन को किया करें, ठीक है, ऐसे, इस तरह से, ये दिखें, सही तरह से हो ज़े, जब फिर आपने क्या करना है, लेयर आपने सही त इसको फिर अपने ड्याय होने के लिए अपनी स्किन को फ्री हैंड छोड़ देना है बिल्कुल रिलाक्स होकर बैठ जाहें लेट जाहें कोई बुक कर लेटकोच कर लिए तक लगाकर रखना है थे पिर एक घंठे के बाद framework आपने क्या करना है अपने स्किन को फ्रेश वाटर से वाश आउट कर लें वाश आउट करकर तो बस ये आपके स्किन को टाइट करने की बहतरी रेमेडी है ठीक है और इसको आप वीक में थ्री टाइम्स या फिर फोर टाइम्स अपलाई मस्ट करें आप रिजर्ट विदिन वरं मञंथ आप इसके रिजर्ट बेस्ट डैफेक्ट देखेंगे ठीक है चलें पर आज के लिए बस इतना ही बहुत बेस्ट रेमेडी है बहुत अच्छे इसके बेनीफट्स आते होती है इसमें लेमन भी है लेमन आपकी स्किन के लिए बहुत बैस्ट होता है, स्किन की वाइटनिस के लिए बहुत अच्छा है, लेमन फिर एक वाइट है, एक वाइट आपकी स्किन को टाइट करता है, ठीक है, बहतरी मास्क की तोर पर यूज होता है, फिर इसमें टर्मेरिक पाउडर यूज हुआ है जो कहल दी है हल्ती Day को डिफरन्ट जर्मस वखुरासे बचाती है जरसीम वखूरा का खाथमा करती है आपकिए नकी दिखे और होती है जो चूरी पहुआ इस तक। कूरने में बहुत जाड़ा है है फिर इसमें जो तो फिटकरी है ठीक है अलम बहुत बहतरीन है इन सब चीजों के साथ कमबिनिशन बहतरीन है ठीक है टोब किंशन है इसका फिटकातर है सब शब्सकीर करों भी आपके स्कीन को टाइट करती है टाइट करने में बहुत स्थाहा की जिवत है। त demasiered की दाल यूज यूज हुआ है अगर आपके पास अवेलियवल ना हो तो आप बेसं भी इसकी जगह पर यूज कर सकते हैं यह भी आपकी स्किन को टाइट करती हैं आपके स्किन में ग्लो लेकर आती है आपके किनगे को वाइट करती है कि बश्तव बचाहिए जाती है कर्वियों में उससे आपकी स्कीन को बचांट है ये सब चीजें जो हैं बहुत बैस करना है कर्मियों मैं यूज में यूज करनी चलिए सर्दियों में भी आप यूज कीजिए जिस तरह से मजी और जो प्रॉसेस बताया है उसी प्रॉसेस के तुरू यूज करें इंशाला तरह आपको बहुत बेस्ट रिसर्ट देखने को मिलेंगे चलें फिर आज के लिए बस इतना ही जाने से पहले हम बै प्रॉसेस के मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करें और बैल आपको प्रैस करें और अपने कमेंट्स भी दिया करें और मेरे जो कम्यूनिटी के में मैं जो टाइपिंग करती हूं लाव से रिलेटट भी बहुत जाता इंफोर्मेशन होती है इसके लावा वैसे बहुत जाता नॉलिजबल इंफोर्मेशन में कम्यूनिटी में टाइप करती रहती हूं कम्यूनिटी भी मस्ट काइंडली रिट किया करें लाइक किया करें और कमेंट्स भी दिया करें आज के लिए बस इतना ही थैंक्स पूर वासिंग होप है कि मेरी वीडियो आपको पसं हुआ झाल